हेलो फ्रेंड्स, तो इस बार हम अपने फ्लूइड एंड पाउडर मटेरियल्स का फ्लूइड मटेरियल्स पोर्शन कंप्लीट करके अब Powder Metallurgy की तरफ जाने वाले हैं। तो इस पोर्शन में हम बेसिकली Powder Metallurgy को डिटेल में स्टडी करेंगे, उसके प्रोसीजर को स्टडी करेंगे और उसकी इंडस्ट्री में क्या वैल्यू है, क्या इंपॉर्टेंस है, उसको देखेंगे। तो सबसे पहले Powder Metallurgy का हम एक इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि Powder Metallurgy एक ऐसा स्पेशल Manufacturing process है कि जिससे हम जो भी पार्ट्स बनाते हैं वो एकदम exactly dimension, accurate to dimension मिलते हैं और उनके अंदर हम कुछ ऐसी स्पेशल प्रॉपर्टीज डाल सकते हैं जो नॉर्मल Manufacturing process से पॉसिबल नहीं है। और ये सब होता है मेटल के powders का यूज़ करके, क्योंकि इसके नाम में ही आपको पता चल गया होगा कि मेटल के powders, Powder Metallurgy यानी मेटल से रिलेटेड है और पाउडर फॉर्म इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो मेटल का पाउडर फॉर्म है हम उसको यूज़ करते हैं, उसको मिक्सिंग करते हैं और कुछ बाइंडिंग एजेंट्स के साथ उसे फाइनली कॉम्पैक्ट करके हमें किसी भी स्पेसिफाइड ज्योमेट्री या शेप दे देते हैं ताकि हमें हमारे रिक्वायर्ड पार्ट मिल जाए। और अगर इसे आप स्टडी करेंगे मैं ये पोर्शन कंप्लीट होने के बाद, तो आपको पता चलेगा कि कास्टिंग और फोर्जिंग का जो हमारी नॉर्मल फॉर्म है उसका एक मॉडिफाइड वर्जन भी आप इसे कह सकते हैं कि जिसके अंदर हमें कास्टिंग फोर्जिंग के कंपैरिजन जितना हाई टेम्परेचर पे नहीं जाना पड़ता। तो यहाँ पे बेटर एक्सप्लेनेशन के लिए मैं आपको पहले कुछ powders के फ़ोटो बता रहा हूँ जो metal powders इंडस्ट्री में यूज ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो इसमें सबसे पहला है टंगस्टन का पाउडर, आयरन का पाउडर, कॉपर का पाउडर और जिंक का पाउडर। इन सभी का कोर्स साइज़ आपको टेक्सचर देख के ही पता चल रहा होगा कि फाइन, मीडियम, कोर्स अलग-अलग है। तो इसका रीज़न ये है कि जो मैंने बात की है कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज़ की, वो इन पाउडर के साइज़ पे भी डिपेंड करती है कि आपके पाउडर का साइज़ जैसा है उस टाइप की आपकी प्रॉपर्टीज़ मिल सकती है। तो इतने छोटे लेवल पे प्रॉपर्टीज़ को चेंज करना और किसी भी Manufacturing process में पॉसिबल नहीं है जो हमें Powder Metallurgy फैसिलिटी दे देती है। और ये स्पेशल प्रॉपर्टीज़ के अलावा कुछ ऐसे मटेरियल हैं जिन्हें हम रिफ्रैक्टरी और सुपर हार्ड कहते हैं, जैसे टंगस्टन जो बहुत ही हाई टेम्परेचर पे मेल्ट होते हैं, जैसे 5000 6000 डिग्री सेल्सियस। तो उतने हाई टेम्परेचर के लिए जो हमें एनर्जी सोर्स का इकोनॉमी या कॉस्ट होता है वो हम सस्टेन नहीं कर सकते। तो उसके लिए बेटर ऑप्शन है कि हम Powder Metallurgy से उन कंपोनेंट्स को बनाएं तो हमें बहुत ही सस्ते पड़ते हैं और फास्ट प्रोसेस भी हो जाती है।
तो ऐसे पार्ट्स जो रिफ्रैक्टरी कैटेगरी में आते हैं और बहुत ही हार्ड होते हैं, वो Powder Metallurgy से ईजिली बन सकते हैं। और कभी आपने सोचा है कि प्लास्टिक और मेटल के कॉम्बिनेशन से कोई पार्ट बन सकता है? तो जी हाँ, कास्टिंग में अगर मैं बात करूँ तो नहीं बन सकता, क्योंकि कास्टिंग करते वक्त दोनों ही मॉल्टन स्टेट में आ जाएंगे और मॉल्टन स्टेट में दोनों डेंसिटी की वजह से सेपरेट आउट हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं उन्हें पाउडर में कन्वर्ट कन्वर्ट कर दूं और फिर उन्हें किसी तरह से मिक्स करके जोड़ दूं तो वो उसी फॉर्म को मेंटेन करके रख सकते हैं। तो ये भी Powder Metallurgy का बहुत ही अच्छा एक एप्लीकेशन है जो इंडस्ट्री में आज बहुत काम आता है। और ऐसे बहुत ही सारे अलग अलग कॉम्बिनेशन है प्रॉपर्टीज़ के जो हमें सिर्फ और सिर्फ Powder Metallurgy से ही मिल सकते हैं। तो अब हम देखने वाले हैं इंडस्ट्री के अंदर यूज़ होने वाले कुछ ऐसे पार्ट्स जो Powder Metallurgy की बदौलत आज अवेलेबल हैं और उनकी वजह से उनकी जो पहले के वर्जन यूज़ होते थे उसमें आज मॉडिफिकेशन आ गया है Powder Metallurgy की वजह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे मैंने पार्ट्स के नाम लिखे हैं, बेयरिंग्स आ गई है, मेटल की शीट्स आ गई है, फिल्टर आ गए हैं, इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट्स आ गए हैं। तो इन सब में से हम कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पार्ट्स को डिटेल में मैं आपको फ़ोटो के ज़रिए बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले Powder Metallurgy का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो है वो है सेल्फ लुब्रिकेटिंग बेयरिंग्स। तो सेल्फ लुब्रिकेटिंग के नाम में ही काम छुपा हुआ है कि वो अपने आप को लुब्रिकेट करती रहती है। तो फ्लूइड मटेरियल्स में हमने देख लिया था कि लुब्रिकेशन क्या होता है, कि किसी भी प्रोसेस के रिलेटिव मोशन में अगर आप उसका फ्रिक्शन कम कर दें तो उसे लुब्रिकेशन कहते हैं। तो अगर इस इमेज को आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर कुछ रफ जैसा आपको दिख रहा होगा। वो इसलिए है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे पोर्स हैं, पोर्स यानी छोटे-छोटे होल हैं। तो ये टेक्सचर जो मुझे मिला है Powder Metallurgy की बदौलत मिला है। अब इसमें करते क्या है, तो एक बार मैं पाउडर को एक शेप दे दूँ, उसके अंदर कुछ एजेंट्स को ऐड, ऐड कर दूँ, उसे शेप दे दूँ, उसके बाद मुझे ऐसा एक खड्डे खड्डे वाला स्ट्रक्चर मिल जाता है बेयरिंग का, जिसे मैं पाँच से छः घंटों के लिए ऑयल में डिप करके रखता हूँ। तो इससे क्या होता है, एक स्पंज की तरह ये बेयरिंग का मटेरियल ऑयल को ऑब्जॉर्ब कर लेता है। अब ऑयल जो है वो इसके अंदर जम जाता है होल्स के अंदर। तो जब ये बेयरिंग वर्किंग कंडीशन में आती है तब इसका टेम्परेचर थोड़ा सा राइज हो जाता है और वो ऑयल इसके होल से बाहर आके इसको लुब्रिकेट कर देता है, और जैसे ही ये ठंडी होती है तो वापस वो ऑयल उसके अंदर वापस अब्जॉर्ब हो जाता है। तो इस तरह की सेल्फ लुब्रिकेटिंग बेयरिंग्स ने आज इंडस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा पैमाने पे अपनी जगह बना ली है और बहुत ही यूजफुल स्किल पे काम आती है। उसके बाद है इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट, जो आपने अपने घर में भी देखे होंगे। तो कभी सोचा है कि इतने छोटे पार्ट्स को एक जैसा एक्यूरेट डायमेंशन के साथ कैसे बना सकते हैं? हाँ, स्टैंपिंग फोर्जिंग प्रोसेस है हमारे पास, पर फिर भी हमें कुछ रिक्वायर्ड प्रॉपर्टीज़ के साथ, कंडक्टिविटी के साथ ये कैसे मिल सकता है? तो इसके लिए भी उसका जो टाइम लगता था Manufacturing का और उसमें जो प्रॉब्लम्स आती थी उसे ईजी करने के लिए आज Powder Metallurgy ने इसके लिए बहुत सारे सोल्यूशंस दे दिए और इतने एक्यूरेट डायमेंशन को पाना बहुत ही आसान बना दिया है।
उसके बाद हम दूसरे इंपॉर्टेंट टूल की बात कर रहे हैं जो सिर्फ Powder Metallurgy की वजह से ही पॉसिबल हो पाया है, जो है डायमंड इम्प्रेग्नेटेड टूल्स, यानी कि ऐसे मेटल कटिंग टूल्स जिनके अंदर डायमंड के पार्टिकल्स ऐड किए जाते हैं। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, ये एक्चुअली एक ग्राइंडिंग व्हील का ड्रेसर है। तो ड्रेसर बेसिकली क्या करता है कि हमारे जो ग्राइंडिंग व्हील आते हैं उनकी सरफेस को वापस से रफ बना देता है ताकि हम उनसे ग्राइंडिंग ऑपरेशन कंटिन्यू कर सकें। तो ग्राइंडिंग व्हील खुद इतने हार्ड होते हैं तो उनकी लेयर को रिमूव करने वाला कितना हार्ड होना चाहिए, तो उसके लिए हमें डायमंड की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन डायमंड बहुत ही हार्ड मटेरियल है, उसके साथ टफनेस नहीं आती। तो टफनेस के लिए हम क्या करते हैं, उसे आयरन के अंदर मिक्स कर देते हैं। तो उसके लिए हम डायमंड डस्ट यानी डायमंड का पाउडर और आयरन पाउडर को मिक्स करके ऐसा स्ट्रक्चर बनाते हैं जो Powder Metallurgy से बहुत ही ईजीली बन जाता है। बाद में आते हैं ऑयल पंप के रोटर या फिर आप कह सकते हैं गियर पंप के रोटर। तो आप देख सकते हैं कितनी हाई एक्यूरेसी से एक्यूरेट डायमेंशन इसके अंदर होना चाहिए, तभी ये मेरा रोटर इसके अंदर फिट होकर घूम पाएगा एक्यूरेटली। और प्लस ज़्यादातर गियर पंप्स ऑयल के लिए यूज़ किए जाते हैं, तो ऑयल के अंदर यूज़ करना है तो Powder Metallurgy के पार्ट्स उसके लिए सामने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं, क्योंकि ऑयल से इनके ऊपर ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता और अगर ऑयल आ भी जाए तो वो सेल्फ लुब्रिकेटिंग की तरह भी काम करके इनकी एफिशिएंसी बढ़ा देते हैं। तो ऐसे कंपोनेंट्स बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे इंडस्ट्री में यूज़ हो सकते हैं और ये Powder Metallurgy का ही बहुत अच्छा एग्जांपल है। और फाइनली जो सबसे ज़्यादा आज वेरिएशन आ गया है वो है वायर ड्राइंग डाइज। तो वायर ड्राइंग डाइज यानी हमारे मेटल के रॉड्स को किसी पाँच एम एम डायामीटर वाले रॉड को मुझे वायर में कन्वर्ट करना हो तो उसके लिए हमें उसे ड्राइंग process करना पड़ता है। तो ड्राइंग करते वक्त कुछ ऐसे इक्विपमेंट यूज़ होते हैं जो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप उसका क्रॉस सेक्शन रिड्यूस करते हैं। तो उन इक्विपमेंट्स का नाम में सबसे एक मेन कंपोनेंट है डाई। तो इसकी जो डाई है उसके अंदर कुछ रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ, प्रॉपर्टीज़ और हार्डनेस होनी चाहिए और एकदम एक्यूरेट डायमेंशन होना चाहिए ताकि हमारा जो वायर है वो डिस्टॉर्ट ना हो जाए। तो इसके लिए भी हमें Powder Metallurgy बहुत ही अच्छा ऑप्शन है और इनसे जो पार्ट्स बनते हैं वो एक्यूरेट टू डायमेंशन होते हैं और साथ ही उनका टाइम भी कम लगता है। तो ये हमारी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देता है इंडस्ट्री की। और इंडस्ट्री में सबसे मेन फोकस इसी पे होता है कि प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ाई जाए। तो Powder Metallurgy के आने के बाद इंडस्ट्री में प्रोडक्टिविटी को कवर करना बहुत ही ईजी हो गया है। चलिए अब हमने कुछ पार्ट्स देख लिए तो हमें आइडिया लग गया कि इंडस्ट्री के अंदर ऐसे कितने सारे पार्ट्स हैं जो Powder Metallurgy की बदौलत आज आ गए हैं या फिर मॉडिफाई हो चुके हैं। तो अब हम देखने वाले हैं कि Powder Metallurgy का एक बेसिक प्रोसीजर या फिर आप कह सकते हैं कि Flowchart कि किस तरह से Powder Metallurgy में काम किया जाता है।
तो सबसे पहले तो मुझे Powder Metallurgy के लिए ऑब्वियसली मेटल का पाउडर मिलना चाहिए। तो मेरा पहला स्टेप यही होगा कि मुझे पाउडर प्रोड्यूस करना होगा मेटल के अंदर से। तो उसके लिए मेरे पास बहुत सारी प्रोसेस है, जैसे कि Atomization हो गई, Electrolysis हो गई, Reduction process हो गई, पल्वराइजेशन हो गई और ऐसी कई सारी प्रोसेस है जिनसे हम पाउडर बना सकते हैं। और पाउडर एक बार बन जाए तो उसके बाद हम मिक्सिंग या ब्लेंडिंग करते हैं कि जिसके अंदर हम हमारे मेटल के पाउडर के अंदर कुछ ऐसे एजेंट्स डालते हैं जो उसको लुब्रिकेटिंग काम कर, कर सकते हो या एलॉय एलिमेंट्स डाल सकते हैं जिससे हमें स्पेशल प्रॉपर्टीज़ मिल सकती हो। ऐसे अलग अलग प्रॉपर्टीज़ को पाने के लिए हम मिक्सिंग और ब्लेंडिंग प्रोसेस फॉलो करते हैं। उसके बाद हम उनसे कॉम्पैक्ट कर देते हैं, यानी उसे एक फिक्स प्रेशर के साथ ज्योमेट्री में बिठा देते हैं प्रेशर डाल के। तो उसके लिए भी कई सारे प्रोसेस जैसे मशीन प्रेसिंग हो गई, रोलिंग प्रोसेस हो गया, एक्सट्रूडिंग प्रोसेस हो गया, ये सब प्रोसेस करके हम एक रिक्वायर्ड शेप में हमारे पाउडर को मेंटेन कर सकते हैं। कॉम्पैक्टिंग हो जाने के बाद हम उसके ऊपर प्री सिंटरिंग प्रोसेस करते हैं। तो प्री सिंटरिंग यानी सिंटरिंग के पहले के प्रोसेस, तो इसके अंदर हीट ट्रीटमेंट आता है और सरफेस प्रिपरेशन बेसिकली ज़्यादातर यूज़ आता है कि सिंटरिंग करने से पहले हमें हमारे जो कॉम्पैक्ट मिला है, कॉम्पैक्टिंग करने के बाद जो हमें पाउडर फॉर्म मिलता है उसे हम कॉम्पैक्ट कहते हैं। तो जो कॉम्पैक्ट मिला है उसको सिंटरिंग के लिए रेडी करने के लिए उसमें कुछ प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए, तो वो प्रॉपर्टीज़ हम प्री सिंटरिंग प्रोसेस से ऐड करते हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे सिंटरिंग प्रोसेस क्या है, क्योंकि प्री सिंटरिंग तो सिंटरिंग के पहले की हो गई, लेकिन सिंटरिंग क्या है तो अभी आप इतना याद रखिए कि किसी भी कॉम्पैक्ट को एक सर्टेन प्रेशर और टेम्परेचर पे हीट करने को सिंटरिंग कहा जाता है। इससे क्या होता है कि जो हमारे मेटल का पाउडर और बाइंडिंग एजेंट्स है वो गर्मी और प्रेशर की वजह से कम्प्लीटली एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं और एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर बना देते हैं। सिंटरिंग प्रोसेस को आगे हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। अभी आप एक इतना बेसिक आइडिया याद रखिए कि सिंटरिंग यानी हमारा जो कॉम्पैक्ट मिला है उसको एक रिक्वायर्ड प्रेशर और टेम्परेचर से हीट करना है ताकि उसके सारे पाउडर के पार्टिकल्स जो है, बाइंडिंग एजेंट जो है वो अच्छे से चिपक जाएं या फिर अपना स्ट्रक्चर बना लें। और सिंटरिंग के बाद हमारे सेकेंडरी ऑपरेशंस या फिर आप कह सकते हैं कि पोस्ट सिंटरिंग ऑपरेशंस आते हैं जो बहुत ही रेयर केस में यूज़ होता है, जैसे कि इन्फिल्ट्रेशन हो गया, रिप्रेसिंग हो गया, मशीनिंग हो गया। तो मैंने आपको सेल्फ लुब्रिकेटिंग बेयरिंग्स के लिए कहा था कि एक बार हमारी बेयरिंग बन जाती है तो उन्हें पाँच से छः घंटों के लिए ऑयल में डिप करके रखा जाता है। तो वो एग्जांपल हो गया इन्फिल्ट्रेशन का कि मेरा जो पाउडर का स्ट्रक्चर बना है फाइनल पार्ट, उसके अंदर उन पोर्स के अंदर मैं ऑयल को इन्फिल्ट्रेट करा रहा हूँ ताकि वो मुझे फ्यूचर में काम लग सके। तो ये एक सेकेंडरी ऑपरेशन का एग्जाम्पल हो गया। और फाइनली ये सब छः के छः ऑपरेशन हो जाए तो उसके बाद मुझे फाइनली मेरा फिनिश Powder Metallurgy का part ready to use for industry मिल जाता है।
तो हम इसी Flowchart को फॉलो करते हुए सबसे पहला जो स्टेप था Powder Production का, इस लेक्चर में हम वो टॉपिक कंप्लीट कर कवर करने वाले हैं। तो उसमें सबसे पहले मैंने कहा था Atomization करके एक process आता है, तो उसको देखते हैं हम पे सबसे पहले कि Atomization का अगर आप नाम सुने तो आपको थोड़ा आइडिया लग जाना चाहिए कि हम मेटल को एटमाइज करेंगे। एटमाइज इन द सेंस उसके इतने छोटे छोटे एटम के साइज से सिमिलर पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। हाँ, ऑब्वियसली एटम जितने छोटे तो पाउडर नहीं बन सकते, पर उससे सिमिलर। तो उसके लिए मैं आपको एक सिंपल डायग्राम बता रहा हूँ और इस डायग्राम को हम धीरे धीरे समझते हैं ताकि आपका Atomization क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले लेडल की मदद से, लेडल बेसिकली एक ऐसा एलिमेंट है जो इंडस्ट्री में पिघले हुए लोहे को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो लेडल से सबसे पहले हम टंडिश में हमारे मॉल्टन मेटल को पोर कर देते हैं, जिसे मेल्ट कहा जाता है, और इस टंडिश में से हमारा मॉल्टन मेटल एक छोटे से नोज़ल से पास होता है और नीचे एक दूसरे कंटेनर में निकलता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर टंडिश क्या है। तो टंडिश एक ऐसा कंटेनर है जो हमारे मेल्ट को स्टोर करके रखता है जब तक वो नोज़ल से पास नहीं हो जाता है, तो उसे हम बेसिकली टंडिश कहते हैं। और टंडिश से जब वो नोज़ल में पास होता है तो उसके खुद की एक फ्लो रेट होती है, उस फ्लो रेट की भी बहुत इंपॉर्टेंस होती है कि हमारा पाउडर का साइज़ क्या मिलने वाला है। तो जब हमारा मेल्ट नोज़ल से पास होता है और दूसरे कंटेनर में जस्ट पहुंचता है, तब उसके ऊपर एक हाई प्रेशर वाटर या गैस का जेट इम्पिंच करने पे आता है, ताकि जिससे वो जो मेल्ट आ रहा है वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए और ठंडा हो जाए। तो इसे समझने के लिए आप कभी बार्बर शॉप में गए होंगे तो आपने देखा होगा कि हमारे बाल पे वो पानी और ऑयल के इमर्शन का स्प्रे करते हैं, तो वो स्प्रे के वाटर पार्टिकल्स का साइज़ कितना छोटा होता है कि वो हवा में फ्लोट करने लगते हैं। तो उसी तरह के छोटे-छोटे पार्टिकल्स का स्प्रे हम यहाँ पे वाटर जेट से कर रहे हैं ताकि हमारा जो मेल्ट आ रहा है वो भी उतने छोटे-छोटे पार्टिकल्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए और ठंडा हो जाए। और इसके लिए हम जनरली टू से थ्री किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर अप्लाई करते हैं। और पाउडर की क्वालिटी अगर मुझे और भी इम्प्रूव करनी है तो मैं इनर्ट गैस का यूज़ करता हूँ। इनर्ट गैस यानी फाइनल जो पीरियोडिक टेबल में सबसे लास्ट कॉलम जो है गैसेस का, आर्गॉन, नियॉन, जियोन, उन गैसेस का यूज़ कर सकते हैं ताकि वो रिएक्शन ना करे किसी टाइप का। और इस जेट की वजह से हमारा जो मेल्ट आ रहा है वो छोटे-छोटे साइज़ के पार्टिकल्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और ठंडा हो जाता है और मेरे बेस पे कलेक्ट हो जाता है चेम्बर के। लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखने जैसी ये है कि वाटर के इफेक्ट की वजह से और गैस के इफेक्ट की वजह से ज़्यादातर जो मेरा पाउडर पार्टिकल मिलेगा उसके ऊपर एक ऑक्सीडेशन की की हुई कोटिंग होगी जो हमें रिमूव करनी पड़ सकती है।
और जो हमें इसका पाउडर साइज़ मिलता है वो नोज़ल के साइज़ पे, हमारे मेटल के फ्लो रेट पे और जेट के टेम्परेचर और प्रेशर पे डिपेंड करता है कि हमारा पार्टिकल का साइज़ कितना बड़ा या छोटा मिलेगा। जैसे कि अगर मेरा नोज़ल साइज़ बहुत ही छोटा है तो मुझे पाउडर साइज़ भी छोटा मिलेगा। अगर मेरा मेटल फ्लो रेट कम है तो पाउडर साइज़ भी छोटा मिलेगा। और अगर मेरा टेम्परेचर और प्रेशर ऑफ जेट ज़्यादा है तो ये सब कंडीशन मिलने से मुझे पाउडर का साइज़ छोटा मिलेगा। लेकिन अगर इसी का उल्टा कर दूं कि नोज़ल के साइज़ को बढ़ा दूं, फ्लो रेट को बढ़ा दूं, टेम्परेचर और प्रेशर को कम कर दूं, तो मेरा पाउडर साइज़ मुझे बड़ा मिलेगा। तो इस तरह से हम पाउडर साइज़ को Atomization process में कंट्रोल कर सकते हैं और नीचे हमें ऑब्टेन हो जाता है। तो ज़्यादातर इसके अंदर आपने देखा होगा कि सबसे पहले हमें मेटल मॉल्टन कंडीशन में मिलना चाहिए। तो ऑब्वियसली इसके लिए जो हमारे मेटल्स अवेलेबल है उन सब का मेल्टिंग पॉइंट कम होना चाहिए। जैसे कि एल्यूमिनियम है तो उसका 660 डिग्री सेल्सियस है, टिन है तो उसका 232 डिग्री सेल्सियस है, और जिंक है तो जिंक का 420 डिग्री सेल्सियस है। तो जिन मेटल्स का मेल्टिंग पॉइंट इस रेंज के आजू बाजू आता हो उनके लिए हम ये process यूज़ कर सकते हैं और पाउडर इजीली बना सकते हैं। अब Atomization के बाद सेकेंड process है हमारी Reduction process. तो फ्लूइड मटेरियल्स में भी आपको मैंने कहा था कि Reduction यानी किसी भी सब्सटेंस के एटम जब इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं तो उस केमिकल process को हम Reduction कहते हैं। तो यहाँ पे भी हमें वही करना है कि हमारा जो मेटल है उसके एटम्स से हमें इलेक्ट्रॉन गेन करवाने हैं। तो इससे हम कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहले तो हमारे पास मटेरियल के ऑक्साइड अवेलेबल होने चाहिए। तो जिन मटेरियल के हमें नेचुरली ऑक्साइड मिल जाते हैं जैसे कि आयरन, उसके और आपको पता हो तो हेमाटाइट और मैग्नेटाइट होते हैं F E three O four, F E two O three, वो हमें नेचुरली ऑक्साइड के फॉर्म में मिलते हैं। तो ऐसे ऑक्साइड्स को जब मैं कार्बन या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड या हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करवाता हूँ तब उनके अंदर Reduction process मुझे देखने मिलती है। तो इसके लिए मैं आपको एक बेसिक डायग्राम समझा रहा हूँ जिसमें यहाँ पे इतने पोर्शन में ही मेरा Reduction कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो मिल स्केल और कोक है, यहाँ पे मैं अपने ऑक्साइड को, मेटल के ऑक्साइड को कोयले के साथ एक कंटेनर में डाल रहा हूँ और इस किल्न में पास कर रहा हूँ। तो किल्न में थोड़ा सा हाई टेम्परेचर मिलेगा तो वहाँ पर Reduction process मेरा स्टार्ट हो जाएगा और ये जो पाउडर मुझे होगा मिलेगा उसको मैं Reduction process के बाद क्रशिंग और स्क्रीनिंग से रिक्वायर्ड साइज़ के हिसाब से अलग-अलग कर सकता हूँ, और फाइन करना हो तो उसे ग्राइंडिंग कर सकता हूँ।
तो और मेंटेन कर सकता हूँ। और इसमें एक ख़ास बात यह है ध्यान रखने जैसी कि ये सारा process जो है वो मेटल के ओरिजिनल मेल्टिंग पॉइंट से कम टेम्परेचर पे होगा, क्योंकि नॉर्मली अगर मैं आयरन की बात करूँ तो आयरन का मेल्टिंग पॉइंट 1510 डिग्री सेल्सियस के आजू बाजू आता है, लेकिन अगर मैं उसके ऑक्साइड की बात करूँ Reduction process के दरमियान तो वो 300 से 500 डिग्री सेल्सियस की रेंज में आ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी एनर्जी सेविंग हो जाती है हमारी। तो मैं आपको कुछ एग्जांपल्स बता रहा हूँ, जैसे कि टंगस्टन ऑक्साइड जब हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करता है तो टंगस्टन और H two O separate हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो ऑक्साइड से एच टू ओ सेपरेट होता है तो एच टू ओ हीट की वजह से वेपराइज हो जाता है, क्योंकि 350 डिग्री सेल्सियस ऐसे हाई टेम्परेचर पे वाटर इवापोरेटेड फॉर्म में रहेगा। और रही बात टंगस्टन की, तो वो मुझे सेपरेटली पाउडर फॉर्म में नीचे बेस पर कलेक्ट हुआ मिल जाएगा और उसे मैं बेस से कोर स्क्रीनिंग करके, मिलिंग करके अलग कर सकता हूँ और फाइनल process के लिए निकाल सकता हूँ। उसी तरह से कॉपर ऑक्साइड को भी मैं हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके कॉपर और वाटर को सेपरेट करके कॉपर पाउडर निकाल सकता हूँ। और आयरन के भी कुछ रिएक्शन मैंने इस फोटो में ही आपको बताए हैं, जो नॉर्मल कोयले के साथ, कोक के साथ यूज़ करके हम बना सकते हैं। और उसके अलावा अगर मुझे कार्बन मोनोक्साइड गैस का यूज़ करना है तो उसका यहाँ पे आप इक्वेशन देख सकते हैं। इस process की खासियत यही है कि ये बहुत ही चीप है, फास्ट है, फ्लेक्सिबल है और मोस्ट मेटल्स का, क्योंकि अर्थ के ओल में से हमें ऑक्साइड फॉर्म मिलता है तो ये आइडियल process मानी जाती है। और इंडस्ट्री के अंदर भी सबसे ज़्यादा यही process यूज़ होती है, क्योंकि इंडस्ट्री का मेन मोटो यही है कि प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है। तो उसके लिए दो फैक्टर्स मेन जो है वो है कॉस्ट एंड टाइम। तो कॉस्ट एंड टाइम सेविंग के लिए ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है, इसलिए इंडस्ट्री में इसकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। अब Reduction के बाद जो हम process देखने वाले हैं वो आप उसको process को पहले ही जान चुक जानते हैं, पर कभी Powder Metallurgy के रिस्पेक्ट पे आपने नहीं पढ़ा। उसका नाम है Electrolysis या फिर आप कह सकते हैं ElectrolyticDeposition यानी इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो टेंथ में ही आप Electrolysis या इलेक्ट्रोप्लेटिंग पढ़ चुके हैं, जिसमें हम एक स्टील के चम्मच पर कॉपर की परत चढ़ाते थे। तो इसके नाम में ही हमें पता चल रहा है कि इलेक्ट्रोकेमिकल process है एक तरह की, और ये copper, iron, tantalum, silver, zinc और टिन के लिए ही यूज़ किया जा सकता है। और इसके यूज़ से हमें जो पाउडर मिलता है उसकी ऑक्सीडेशन रेजिस्टेंस बहुत ही अच्छी होती है। वो क्यों होती है ये process समझने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये प्रॉपर्टी हमें कैसे मिल गई पाउडर के अंदर। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग process की तरह सिमिलरली हम इसके अंदर एनोड और कैथोड यूज़ करेंगे। तो एनोड किसे रखना है, जिस मेटल का हमें पाउडर बनाना है उसे एज अ एनोड कनेक्ट करना है, और कैथोड के लिए हम यूजुअली एल्यूमिनियम प्लेट का यूज़ करते हैं।
यहाँ पे आप सेटअप देख सकते हैं। इस सेटअप के अंदर कैथोड में सोडियम यूज़ किया है, पर इंडस्ट्री के अंदर इकोनॉमी के लिए एल्यूमिनियम प्लेट बहुत ही कॉमन एग्जांपल है यूज़ करने के लिए। इस सेटअप के अंदर जब हाई एम्पियर करंट पास होता है तब हमें प्रोसेस देखने मिलती है, लेकिन उसके लिए सबसे मेन एलिमेंट हमें चाहिए इलेक्ट्रोलाइट। तो इलेक्ट्रोलाइट हमारे एनोड पे डिपेंड करता है। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि मेरा एनोड कॉपर है, यानी मुझे कॉपर पाउडर ऑब्टेन करना है, तो उसके लिए मुझे सी यू एस ओ फोर यानी कॉपर सल्फेट का ही इलेक्ट्रोलाइट यूज़ करना पड़ेगा, तभी जाके मेरा Electrolysis process कंप्लीट हो सकता है। तो एक बार अगर मैं अपने Electrolysis के इस सेटअप को कंप्लीट कर लूँ कि एनोड कैथोड को एक टैंक के अंदर कलेक्ट किए इलेक्ट्रोलाइट में डिप कर दूँ और उस सर्किट को कंप्लीट कर दूँ, और फिर उस सर्किट में से मैं हाई एम्पियर करंट पास करूँ, हाई एम्पियर यानी फाइव एम्पियर जो हमारा नॉर्मल करंट आता है घर पे वो नहीं चाहिए, पर twenty four amps twenty five amps जैसा हाई एम्पियर करंट चाहिए। तो ये करंट जब इसमें से पास होगा तब मेरे एनोड में से पॉजिटिव आयन सेपरेट आउट होंगे और सी यू प्लस इलेक्ट्रोलाइट में डिजोल्व होने लग जाएगा। तो धीरे धीरे मेरा एनोड जो है वो इलेक्ट्रोलाइट के अंदर डिजोल्व होना स्टार्ट हो जाएगा, और ऑब्वियसली क्योंकि उसके पास पॉजिटिव चार्ज होगा तो वो नेगेटिव चार्ज वाले कैथोड की तरफ अट्रैक्ट होकर उसके ऊपर एक लेयर बना देगा, यानी पूरा डिपॉजिट उसके ऊपर कंप्लीट लेयर बना जाएगा एनोड मटेरियल का। और ये जो लेयर बन गया है हमारे कैथोड के ऊपर एनोड मटेरियल का, इसको हम बाद में निकाल सकते हैं, लेकिन उसके लिए पहले हम एनोड को निकालते हैं टैंक से और बाद में उसको थोड़ा धो कर सुखा देते हैं। ये इसलिए करना पड़ता है ताकि हमारे कैथोड के ऊपर जो इलेक्ट्रोलाइट रह गया हो उसको कम्प्लीटली रिमूव करना पड़ता है। उसके बाद ही हम प्योर मेटल पाउडर सेपरेट कर सकते हैं। और एक बार ये प्रोसेस हो जाए उसके बाद हम इजीली हमारे कैथोड के ऊपर से उस एनोड के मटेरियल को स्क्रेप ऑफ करके निकाल सकते हैं और उसको ग्राइंडिंग कर सकते हैं, ताकि हमें और भी अगर उसको रिक्वायर्ड साइज में पाउडर को लाना हो तो ला सकते हैं। तो ये प्रोसेस बहुत ही प्योर मेटल पाउडर ऑब्टेन करने के लिए यूज़ की जाती है। और जैसा कि मैंने आपको कहा था कि ऑक्सीडेशन रेजिस्टेंस बहुत ही अच्छा होता है, वो इसीलिए क्योंकि ये प्रोसेस जो है ये आयन्स को लूज करके या फिर डिजोल्व करके हुई है, तो ये इसका जो नेचुरल कैरेक्टरिस्टिक है वो आयन्स को लूज करने से ही बना है, तो इसीलिए ये ऑक्सीडेशन के रेजिस्ट कर सकती है क्योंकि इसका स्ट्रक्चर ही उसी तरह से बना है ऑक्सीडेशन हो हो के इलेक्ट्रोलाइट के अंदर, इसलिए इसका ऑक्सीडेशन रेजिस्टेंस बहुत ही हाई होता है। अब जो हमारा फोर्थ प्रोसेस है वो बहुत ही वेल नोन प्रोसेस है जिसका नाम है Mechanical Pulverization, जिसे कई बार मिलिंग भी कहा जाता है क्योंकि Mechanical Pulverization के अंदर हम ज़्यादातर मिलिंग प्रोसेस यूज़ करते हैं, क्योंकि Mechanical Pulverization मतलब किसी भी चीज़ का चूरा करके रख देना, और उसके लिए हमारे पास बहुत सारी प्रोसेस है, लेकिन ज़्यादातर मिलिंग यूज़ होती है।
तो ये process ज़्यादातर ब्रिटल मटेरियल्स के लिए हमें 0.001 mm तक के पार्टिकल साइज ऑब्टेन करने में हेल्प करती है। और इसके अंदर नाम जैसा काम कि उसका पूरा चूरा करके रख देते हैं मेटल का। चूरा करते करते हमें फाइनली पाउडर फॉर्म मिल जाता है। तो उसके लिए हम ज़्यादातर क्रशिंग, रोलिंग और मिलिंग process का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको क्रशिंग process की फिगर बता रहा हूँ। यहाँ पर दो रोलर है जो दोनों सेम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहे हैं और उसके ऊपर metal पाउडर ऊपर से पोर कर रहे हैं मेटल के पार्टिकल्स को। तो इन दोनों के सेम डायरेक्शन ऑफ रोटेशन की वजह से यहाँ पे एक क्रशिंग एक्शन हो रहा है, जिससे ये जो पार्टिकल्स, मेटल के पार्टिकल्स ऊपर से आ रहे हैं वो टूटते जा रहे हैं, डिसइंटीग्रेट हो रहे हैं और फाइनली नीचे पाउडर फॉर्म में कलेक्ट हो रहे हैं। इसके अलावा हम एक बॉल मिलिंग process करके भी यूज़ होते करते हैं, जिसके अंदर एक स्टील ड्रम के अंदर super hard wear resistant steel ball के साथ हमारे मेटल पार्टिकल्स को डाल दिया जाता है और उस ड्रम को कंटिन्यूसली रोल किया जाता है। तो इससे क्या होता है कि जो हार्ड स्टील बॉल्स है वो कंटिन्यूसली उस मेटल के ऊपर टकराते रहते हैं, टकराते रहते हैं और धीरे धीरे उस मेटल के टुकड़े टुकड़े कर देते हैं और फाइनली हमें मेटल का पाउडर उस ड्रम के अंदर मिल जाता है, जिसको हम सेपरेट कर देते हैं स्टील बॉल्स से। और ज़्यादातर हमारा प्रोसीजर इस तरह से होता है कि सबसे पहले हम क्रशिंग करते हैं क्रश रोलर्स की मदद से और बाद में हम उसे बॉल मिल में डाल देते हैं ताकि हमें एकदम फाइन पाउडर मिल जाए, यानी बहुत ही माइन्यूट साइज़ के पार्टिकल्स वाला पाउडर मिल जाए। और अगर इससे भी ज़्यादा हमें फाइन या फिर आप कह सकते हैं कि स्मॉल पार्टिकल साइज़ वाला पाउडर चाहिए हो तो हम बहुत ही ज़्यादा heavy crushing machineries, crushing rolls ऐसे मशीन्स का यूज़ करके स्क्रीनिंग करके और भी पाउडर को सेपरेट आउट कर सकते हैं। अब MechanicalPulverization के बाद का हमारा जो process है उसका नाम है Condensation. तो अब आप लोग सोच रहे होंगे Condensation इवापोरेशन तो आप सेवेंथ स्टैंडर्ड से पढ़ते आ रहे हैं कि पानी को इवापोरेट करो, उसके बाद जो उसका रिवर्स process है उसे ठंडा करने पर कि भाप पानी बन जाती है उसे Condensation कहते हैं। तो यहाँ पर पाउडर उससे कैसे बनेगा? तो जी यहाँ पे हम पानी को नहीं, यहाँ पे हम मेटल को बॉईल करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहली कंडीशन यही है कि जिन मेटल्स का बॉइलिंग पॉइंट लो आता हो, जैसे कि जिंक, कैडमियम, मैग्नीशियम, लीड और टिन, ऐसे मेटल्स के लिए ही ये process यूज़ की जा सकती है और ये process बहुत ही फास्ट और सस्ती है। तो इस process में करते क्या है, इसमें हमें जिस भी मेटल को कंडेंस करके पाउडर कन्वर्ट करना है, हम उसका एक रॉड लेते हैं और उसको डायरेक्टली एक मेटल की हाई टेम्परेचर फ्लेम के साथ कांटेक्ट में ला देते हैं। तो धीरे धीरे इस हाई टेम्परेचर की वजह से हमारा मेटल बॉयल होना स्टार्ट हो जाए। यहाँ पे मैंने बॉयल खास करके लिखा है, बॉयल यानी सॉलिड टू लिक्विड नहीं, पर सॉलिड टू लिक्विड और फिर लिक्विड टू गैस कन्वर्ट होना चाहिए। यानी हमारा जो मेटल की रॉड है वो वेपर में कन्वर्ट हो जानी चाहिए। ये वेपर जब कन्वर्ट होता है तो ऑब्वियसली लो डेंसिटी की वजह से ऊपर उठेगा हवा में, और इसी हमारे सेटअप के ऊपर एक सरफेस होती है ठंडी, जिसके ऊपर ये कंडेंस हो जाता है। और ठंडी सरफेस इस तरह से सिलेक्ट की जाती है कि वो मेटल के वेपर के जो पार्टिकल्स हैं उसके साथ चिपके नहीं, इस तरह से हम मटेरियल को सिलेक्ट करते हैं। तो जैसे ही हमारा वेपर उस ठंडी सरफेस पे टच करता है या फिर कांटेक्ट में आता है, वो वहीं पे कंडेंस हो जाता है और उसके छोटे-छोटे पार्टिकल फॉर्म में हमें ड्रॉपलेट्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक जिंक का Condensation process वाली सरफेस बता रहा हूँ, जिसके ऊपर जिंक के बहुत ही छोटे-छोटे पार्टिकल्स एक सरफेस पे कंडेंस होकर पाउडर फॉर्म में मिल गए हैं। बाद में इस पाउडर को हम डायरेक्टली निकाल सकते हैं और इंडस्ट्री के लिए हमारे Powder Metallurgy के नेक्स्ट प्रोसीजर के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसमें आपको एक ही बात याद रखनी है कि मास प्रोडक्शन के लिए, पाउडर के मास प्रोडक्शन के लिए ये process सूटेबल नहीं है, क्योंकि process खुद फास्ट है पर सरफेस पे से रिमूव करना टाइम कंज्यूमिंग है और इसके लिए साइज़ भी बहुत ज़्यादा चाहिए। तो मास प्रोडक्शन ऑफ powders के लिए इसलिए सूटेबल नहीं है, क्योंकि जगह बहुत चाहिए और इसको बाद में सरफेस से सेपरेट आउट करना थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है। अब जो हमारी फाइनल process है Powder Production के लिए मेजर, वो है Hydride एंड CarbonylProcesses. तो ये भी केमिकल process ही है जिसमें हम हाइड्रोजन और कार्बन की मदद से हमारे पाउडर बनाएंगे। तो सबसे पहले हम Hydride process की बात करते हैं। तो ये उन्हीं मेटल्स के लिए है जो नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे हाइड्रो-, हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके स्टेबल हाइड्राइड्स बना सकते हैं, जैसे कि टेंटलम हो, नायोबियम और जिरकोनियम। ये मेटल ऐसे हैं कि अगर ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे हाइड्रोजन के साथ कांटेक्ट में आ जाते हैं तो वहीं पे वो स्टेबल Hydride फॉर्म बना देते हैं, जैसे कि tantalum hydride, niobium hydride, zirconium hydride, ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इन्हें ऐसे कन्वर्ट करने से होगा क्या कि नॉर्मली मेरे मेटल बहुत ही हाई मेल्टिंग पॉइंट वाले हैं, लेकिन एक बार वो Hydride बन जाए तो Hydride लो टेम्परेचर पे भी वेपराइज हो सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर अब हाइड्रोजन का एलिमेंट आ गया है। तो अगर मैंने टेंटेलम से टेंटेलम Hydride बना दिया तो मैं उसे 350 डिग्री सेल्सियस के अबाउट हीट करूँगा और हीट करने से जो मेरा हाइड्रोजन है वो वापस सेपरेट होने की ट्राई करेगा। तो जब मेरा हाइड्रोजन सेपरेट होगा तब वो मेटल को पाउडर फॉर्म में छोड़ देगा और खुद वाटर वेपर बन के ऊपर एटमॉस्फेयर में निकल जाएगा। तो मुझे डायरेक्टली metal powder मेरे बॉटम सरफेस पे मिल जाएगा। ये हाइड्राइड्स का एग्जांपल था। तो बहुत ही सिंपल process है कि मेटल पहले खुद हाइड्रोजन के साथ Hydride बना देते हैं और उस हाइड्रोजन के साथ बने हुए उस कंपाउंड को यानी Hydride को आप जब हीट करते हैं हाई टेम्परेचर, सूटेबल टेम्परेचर पे, तब आपको डायरेक्टली आपका पाउडर और हाइड्रोजन सेपरेट आउट होके मिल जाते हैं।
बाद में सेकेंड है CarbonylProcess, जो सिर्फ आयरन और निकल के लिए मेजरली यूज़ की जाती है, क्योंकि बहुत ही फास्ट प्रोसेस है और आयरन और निकल जो है वो इंडस्ट्री में ज़्यादातर यूज़ होते हैं, तो इसके लिए ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हमारा मेटल हम मान लेते हैं कि निकल, निकल के ऊपर से हम कार्बन मोनोक्साइड की गैस को पास करते हैं। तो इस दरमियान हमारा मेटल एक वॉलेटाइल कार्बोनिल कंपोनेंट बना देता है। वॉलेटाइल मतलब आपने पेट्रोल को देखा हो, पेट्रोल को अगर आप कटोरे में भर के रखोगे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे, वो इवापोरेट हो जाएगा टाइम के साथ, तो उसे वॉलेटाइल कहते हैं कि बिना किसी हीट सोर्स के हमारा लिक्विड सॉलिड में वेपराइज हो जाता है। तो आयरन का हमें आयरन पेंटाकार्बोनिल मिलता है और निकल से हमें निकल टेट्राकार्बोनिल मिलता है, जो 43 डिग्री सेल्सियस पे ही बॉयल हो जाता है। बॉयल का कह रहा हूँ मैं यहाँ पे, बॉयल, बॉयल यानी वेपराइज हो जाता है। और आयरन पेंटाकार्बोनिल जो है वो 107 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कहाँ आयरन का melting point 1510 degree Celsius melting point, और कहाँ अब ये 107 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल हो जा रहा है। तो आप डिफरेंस देख सकते हैं कितना ज़्यादा डिफरेंस आ गया है और कितनी एनर्जी सेविंग हो सकती है। तो जब मैं अपने मेटल के सरफेस से सीओ गैस को पास करता हूँ तब मुझे ये बात भी ध्यान रखनी है कि उसको एक सूटेबल टेम्परेचर और प्रेशर देना पड़ता है। तो नॉर्मल टेम्परेचर की रेंज होती है 200 से 270 डिग्री सेल्सियस और प्रेशर मेरा होता है 70 से 210 बार्स। तो इस प्रेशर और टेम्परेचर पे मेरा जो निकल है वो निकल टेट्राकार्बोनिल बना देता है और बाद में उस टेट्राकार्बोनिल का इस इक्वेशन से मैं समझ सकता हूँ कि एक निकल के एलिमेंट के लिए मुझे 4 कार्बन मोनोक्साइड के एटम्स चाहिए, तो मुझे निकल टेट्राकार्बोनिल मिल जाएगा। अब एक बार ये कार्बोनिल बन गया तो मुझे सिंपली उसको 43 डिग्री सेल्सियस पे ले जाना है ताकि वो बॉयल हो जाएगा। और अगर जब वो बॉयल होगा तब मुझे एक ही बात ध्यान में रखती है कि ये जो बॉइलिंग प्रोसेस मैं कर रहा हूँ ये मुझे कूल चेम्बर के अंदर करनी है। वो इसीलिए करनी है कि जैसे ही मैं उसे हीट करूँगा तो हीट करने के बाद मेरा निकल और कार्बन मोनोक्साइड दोनों सेपरेट आउट होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो जो मेरा मेटल कंपोनेंट है वो ठंडा होना चाहिए तुरंत, तभी वो पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है। तो वो तुरंत उस कूल चेम्बर के कांटेक्ट में आकर ठंडा हो जाएगा और मुझे प्योर metal powder मिल जाएगा स्पेरिकल फॉर्म का। तो इस तरह से हम Hydride और CarbonylProcess को यूज़ करते हैं और इंडस्ट्री के अंदर धीरे-धीरे इस प्रोसेस की तरफ Reduction प्रोसेस के अलावा आयरन और निकल के लिए CarbonylProcess को ज़्यादा प्रीफर किया जाता है। और इस प्रोसेस की सबसे अच्छी बात यही है कि CarbonylProcess में किसी भी टाइप का वेस्टेज नहीं होता, ना तो गैस का ना मेटल का, क्योंकि मेटल मेरा कम्प्लीटली पाउडर में हो जाएगा और पाउडर को मैं Powder Metallurgy के पार्ट्स बनाने के लिए यूज़ करने ही वाला हूँ। और रही बात कार्बन मोनोक्साइड गैस की, तो वो मैं जितनी बार चाहूँ उतनी बार जब ये डिसोशिएट होती है, डीकम्पोज होती है ठंडे चैम्बर में, तो उसको वापस कलेक्ट करके रिसाइकल करके वापस यूज़ कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मेरा ज़ीरो परसेंटेज वेस्टेज है, इसलिए CarbonylProcess बहुत ही अच्छी मानी जाती है।
इस लेक्चर के लिए इतना ही। आगे के Powder Metallurgy process को समझने के लिए, यानी उसके नेक्स्ट Steps को समझने के लिए हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और हमारे लेक्चर को कंटिन्यू करें। Thank you.